स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये एमिरेट्स D10 का 26वां match Ajman versus Emirates red की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच 24 दिसंबर शाम छः बज के पैंतालीस मिनट से माले क्रिकेट ग्राउंड अजमान में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी टेन का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये एक बैलेंस विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर आप लोग यहाँ पे 100 से 120 रन के आसपास आप लोग यहाँ पे मान के चल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पेसर्स ज़्यादा अच्छा करते हैं, यानी कि जो विकेट मिलते हैं वो स्पिनर से ज़्यादा पेसर्स को मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं अजमान की टीम के बारे में। तो दोस्तों अजमान की टीम की बात करें तो अजमान की टीम ने इस सीरीज में टोटल अभी तक यहाँ पे सात मैच खेले हैं, जिसमें से चार जीते हैं, तीन हारे हैं। तो लगभग इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा और अजमान की टीम काफ़ी स्ट्रांग भी है। तो अब हम लोग यहाँ पे अजमान की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे। तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें उस्मान खान की। काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, राइटी बैटर है, ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग भी करा लेते हैं। ओवरऑल देखोगे चौरानवे मैच में चौबीस सौ उनतीस रन है, तैंतीस का एवरेज है, तीन विकेट हैं। इस सीरीज में देखोगे तो यहाँ पे तेरह, तेईस, सैंतीस प्लस एक विकेट दो ओवर, पच्चीस प्लस एक विकेट एक ओवर और जीरो। तो, तो यहाँ पे जो इन्होंने अभी छः मैच खेले हैं उसमें से दो मैच में बॉलिंग भी कराई है, बाकी बॉलिंग उतनी ज़्यादा नहीं कराते हैं, पर आप लोग इनसे बैटिंग से उम्मीद कर सकते हो। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, टी टेन में दो शतक भी लगा चुके हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे अंश टंडन है, इनका देखोगे ओवरऑल एवरेज प्लेयर है, पंद्रह का एवरेज रखते हैं। हालांकि ओपनिंग करने आ रहे हैं तो आप लोग ट्राई करना चाहो तो इनको स्मॉल लीग की टीम में भी कर सकते हो। हालांकि इस सीरीज में देखोगे उतना कुछ खास अभी तक नहीं कर पाए हैं। अब्दुल शकूर विकेट कीपर बल्लेबाज है, ओवरऑल उन्नीस का एवरेज रखते हैं। ओवरऑल देखोगे उतने कंसिस्टेंट खिलाड़ी नहीं है, पर दोस्तों हिटिंग ये काफ़ी अच्छी करते हैं। इस सीरीज में देखोगे तो अभी तक उतना अच्छी इनकी पारी नहीं आई है, नहीं आई है, यानी कि उतना बड़ा स्कोर नहीं आया है, पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि वन डाउन पर बैटिंग करते हैं, विकेट कीपिंग भी करते हैं, इस वजह से आप लोग इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो। हर्षित कौशिक की बात करें, लेफ्टी बैटर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं। ये जो शुरू में यहाँ पे जो मैच हो रहे थे उसमें ये ओपनिंग कर रहे थे, पर अभी उस्मान खान आए हैं तो अभी ये ओपनिंग नहीं कर रहे हैं, टू डाउन पे बैटिंग करने आ रहे हैं, तो इनको आप लोग फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है और अच्छी खासी आपको स्कोर करके भी दे सकते हैं, पर फर्स्ट बैटिंग में मेरे हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे।
क्योंकि टू डाउन पे आते हैं तो फर्स्ट बैटिंग में चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहेंगे, ज़्यादा अच्छा मौका मिलेगा, तो फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मोहम्मद अजमल है, राइटी बैटर है, राइटर मीडियम फास्ट बॉलिंग कराते हैं, दो ओवर भी दे रहे हैं, अच्छी खासी हिटिंग भी करते हैं, तो ये तो मस्ट पिक है, इनको लेके चलना ही चलना है। युवराज बरुआ की बात करें, बैटिंग नीचे आ रही है, ओवरऑल इकतीस का एवरेज रखते हैं, ग्यारह मैच में तिरानवे रन हैं, तो एवरेज आपको इस वजह से ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि ये मोस्टली बार नॉट आउट रहे हैं, ज़्यादा आउट नहीं है नहीं हुए, क्योंकि बैटिंग नीचे आती है और मोस्टली बार नॉट आउट जाते हैं, इस वजह से यहाँ पे आपको एवरेज ज़्यादा दिख रहा है। पर ओवरऑल देखोगे तो ग्यारह मैच में तिरानवे रन इन्होंने बनाए हैं, तो इनको आप लोग एक आध जीएल की टीम में रोटेट कर सकते हो क्योंकि हिटिंग ये ठीक ठाक कर लेते हैं, बाकी बैटिंग काफ़ी नीचे आती है। अदनान उल मुल्क का देखोगे इनका कुछ खास रहा नहीं और टी टेन के उतने अच्छे प्लेयर भी नहीं है, तो इनको यहाँ पे पिक करना नहीं है। अब्दुल मलिक दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हालांकि विकेट इनको भी उतने ज़्यादा इस सीरीज में नहीं मिले हैं, पर दोस्तों इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ठीक ठाक बल्लेबाजी भी करते हैं और अपने टीम से डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं, दो दो ओवर देते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। Siraj Ahmed Piya left arm fast bowler bowler हैं, अट्ठावन मैच में चालीस विकेट निकाल चुके हैं। इस सीरीज में देखोगे दो विकेट दो ओवर, जीरो विकेट दो ओवर, do not bat, यहाँ पे एक ओवर जीरो विकेट, एक विकेट दो ओवर, तो लगभग दो दो ओवर की बॉलिंग कराते हैं। कभी कभी हो जाता है ज़्यादा पिटाई हो जाए तो ओवर कट जाए, वरना वैसे ओवर इनको मिलते हैं। मरूफ भाबे की बात करें, सात मैच टी टेन के खेले हैं, दो विकेट हैं। इस सीरीज में देखोगे तो लास्ट के दो मैचेस से दो दो ओवर की बॉलिंग कराई है, उससे पहले यहाँ पे एक एक ओवर कराया, तो उतने अच्छा यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं है। जीएल की टीम में आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी लास्ट के दो मैचेस से ठीक ठाक बॉलिंग मिल रही है, तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो इनके बेंच पर बैठने वाले हैं उनका भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। तो दोस्तों बेंच प्लेयर की बात करें तो यहाँ पे कुनैन अब्बास हैं, अगर मौका मिल जाता है तो ये भी टी टेन के काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, उनतीस का एवरेज रखते हैं। इनके अलावा आमजद खान गुल, इनका भी दोस्तों काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड है, right batter, leg break bowling कराते हैं। हालांकि बॉलिंग शायद इन्होंने सिर्फ एक ही मैच में कराई है, बाकी बॉलिंग करा लेते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग इन्होंने कराई है, टी ट्वेंटी में कराई है, मतलब यहाँ पे इन्होंने उतनी ज़्यादा नहीं कराई है। टी टेन में देखोगे अठारह मैच में तीन सौ तिरसठ रन हैं, पैंतालीस का एवरेज है, एक विकेट है। अच्छे हिटर है, खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, बाकी अभी तक मौका मिला नहीं है। मोहम्मद इस्माइल खेलते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, दो दो ओवर लगातार इन्होंने कराए हैं और ये इसी सीरीज का मतलब इनका परफॉर्मेंस है, तो ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा। बाईस मैच में दस विकेट ले चुके हैं और अपने टीम से डेथ में भी बॉलिंग कराने आते हैं, तो अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है। नव पबरेजा की बात करें, दस मैच टी टेन के खेले हैं, पाँच विकेट है, थोड़ा सा एवरेज रिकॉर्ड है। अंकुर संगवान दोस्तों इंपॉर्टेंट है, सैंतालीस मैच में सैंतालीस विकेट अभी तक निकाल चुके हैं। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे संगवान खेलेंगे, ये खेल रहे हैं, मैंने गलती से इनको बेंच पर बैठा दिया, पर ये बेंच पर नहीं है, ये प्लेइंग इलेवन में खेलेंगे और अच्छे स्पिनर हैं, इनको लेके चलना है, दो दो ओवर देते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बाकी यहाँ पे इनके जो बेंच पर और प्लेयर हैं उनके बारे में बात करें तो नव पबरेजा का मैंने आपको बता ही दिया। राहुल चोपड़ा खेलते हैं, उनतालीस का एवरेज रखते हैं, हालांकि चांसेस इनके भी यहाँ पे कम है।
ईसा मतीवार रब पैंतीस मैच में सत्तर रन हैं, पंद्रह विकेट है। तो अगर खेल जाते हैं तो इनका आप लोग यहाँ पे इस सीरीज का देख सकते हो। ओवरऑल एक एवरेज खिलाड़ी है, पर थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, बॉलिंग भी ठीक ठाक करा लेते हैं। हालांकि बॉलिंग इनकी कट जाते हैं ओवर, तो इस वजह से इनको स्मॉल लीग में ट्राई करना रिस्की रहता है। खेलते हैं जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों इनके अलावा जो भी प्लेयर यहाँ पे जो बेंच पर आपको दिख रहा है, इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्ट्स मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं सबके बारे में आपको बताऊंगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इस वजह से इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्ट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। स्टार्ट्स यहाँ पे सबके अवेलेबल हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं एमिरेट्स रेड की टीम के बारे में। तो दोस्तों एमिरेट्स रेड की टीम की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस कुछ खास इस सीरीज में रहा नहीं है। अभी तक सात मैच खेले हैं जिसमें से सिर्फ एक जीता है, छः हारे हैं, तो उतना कुछ खास इनका परफॉर्मेंस नहीं रहा है। अब हम लोग यहाँ पे एमिरेट्स रेड की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें डैनी पॉसन, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेफ्टी बैटर है, राइट मीडियम बॉलिंग भी कराते हैं। लगातार आप देखोगे दो दो ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं, ओपनिंग करने आ रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल देखोगे सात मैच में 110 रन बना चुके हैं, 18 का एवरेज है, तीन विकेट है। अच्छी हिटिंग भी कर लेते हैं, बॉलिंग भी कराते हैं और अपनी टीम से डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग में आप लोग उनको सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। कमर हुसैन की बात करें, राइटी बैटर है, 25 का एवरेज रखते हैं, 14 मैच में 306 रन है, ओपनिंग करते हैं और इनका रिसेंट देखोगे तो लगभग ठीक ठाक सा रहा है, तो इनको आप लोग यहाँ पे पिक करके चल सकते हो। क्लिंटन बर्कसोक अपने टीम के कैप्टन है, राइटी बैटर है, राइट मीडियम बॉलिंग कराते हैं। हालांकि लास्ट के कुछ मैचेस से ये बॉलिंग नहीं करा रहे हैं और बॉलिंग उससे पहले भी देखोगे तो उतनी ज़्यादा नहीं कराई है, कभी एक ओवर कभी दो ओवर इस तरह से कराते हैं। तो इनका ओवरऑल देखोगे 18 मैच में एक सौ छियासी रन, 26 का एवरेज, 11 विकेट। अपनी टीम में लेके चल सकते हो क्योंकि बॉलिंग हो सकता है एक आध ओवर की करा जाए और बल्ले से भी आपको अच्छा करके दे सकते हैं। वन डाउन पे बैटिंग करने भी आ रहे हैं, तो इस वजह से ठीक ठाक पिक कराएंगे। मोहम्मद सलमान की दोस्तों बात करें, विकेट कीपर बल्लेबाज है, अच्छी हिटिंग कर रहे हैं। फर्स्ट बैटिंग में आप लोग ट्राई करके चल सकते हो, टू डाउन पे बल्लेबाजी देंगे प्लस विकेट कीपिंग भी करेंगे। अशवंत वलथापा की बात करें, बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है, प्लेयर हालांकि ठीक ठाक है, तेईस का एवरेज रखते हैं, अच्छी हिटिंग भी कर लेते हैं, पर बैटिंग थोड़ी थोड़ी सी यहाँ पे नीचे आ रही है, तो जीएल में आप लोग ट्राई कर सकते हो। रौनक अनिल वासवानी की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों अनिल वासवानी की बात करें, दस मैच में तैंतीस रन हैं, पाँच विकेट है, थोड़ा सा एवरेज रिकॉर्ड है। हालांकि दोस्तों अगर आप इनका यहाँ पे इस सीरीज में देखोगे तो लगातार दो दो ओवर की बॉलिंग भी करा रहे हैं और ये थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, इस वजह से एक सेफ चॉइस रहेंगे, इनको भी आप लोग अपनी टीम में लेके चल सकते हो। करण धीमन की बात करें, righty batter, right medium fast bowling कराते हैं, दस मैच में बत्तीस रन हैं, चार विकेट है। जीएल की टीम में ही ट्राई करना, इस सीरीज में तीन मैच खेले, कोई किसी में इनको मौका ही नहीं मिला है, ना बैटिंग मिल रही है ना बॉलिंग मिल रही है। उदय सूरी की बात करें, लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाज हैं, पाँच मैच में एक विकेट है, लास्ट के दो मैचेस से दो दो ओवर कराए, उससे पहले आप देख सकते हो बॉलिंग उतनी ज़्यादा मिली नहीं है। बाकी यहाँ पे अक्सा ताहिर की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग तो किसी की भी कट जाती है, जो मेन बॉलर है उनके भी ये लोग ओवर काट देते हैं, तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे देख के चलना, इसी वजह से ये मैच काफ़ी रिस्की होते हैं।
उदी सूरी की बात करें, पाँच मैच में एक विकेट है और इनका मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया। बाकी यहाँ पे दोस्तों अक्सा ताहिर है, राइट मीडियम बॉलिंग कराते हैं, सत्रह मैच में ग्यारह विकेट निकाल चुके हैं और इनका देखोगे तो यहाँ पे जीरो विकेट दो ओवर, एक विकेट एक ओवर, एक विकेट दो ओवर, जीरो विकेट एक ओवर, इस तरह से बॉलिंग कराई है। लगभग ठीक ठाक बॉलिंग करा रहे हैं और विकेट भी यहाँ पे ठीक ठाक इन्होंने निकाले हैं, तो इनको आप लोग पिक करके चल सकते हो। अभिनव विष्णु है, चार मैच में एक विकेट है, जीएल में ट्राई कर सकते हो। लास्ट के दो मैचेस से तीन ओवर की बॉलिंग मिली है, उससे पहले दो मैच में बॉलिंग ही नहीं मिली है। मोहम्मद अबू बकर की दोस्तों बात करें, ये प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, डोमेस्टिक लेवल पे भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, हालांकि इनके भी ये लोग ओवर काट रहे हैं। दोनों ही मैच में एक एक ओवर की बॉलिंग मिली है, हालांकि लास्ट में एक ओवर में ही दो विकेट लेके गए थे, तो इनको आप लोग यहाँ पे पिक करके चल सकते हो। बाकी जो इनके बेंच पर बैठने वाले हैं, इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग यहाँ पे अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है, पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में अब्दुल शकूर को लिया है, आप लोग चाहो सलमान को भी लेके चल सकते हो, इन्होंने भी रिसेंट में अच्छा परफॉर्म किया है। तो अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करे तो आप लोग दोनों के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि अब्दुल शकूर तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, वन डाउन पर बैटिंग करते हैं, विकेट कीपिंग भी करते हैं, और फर्स्ट बैटिंग में सलमान को भी आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हो, क्योंकि टू डाउन पर बैटिंग करने आएंगे, विकेट कीपिंग भी अपनी टीम से करेंगे, तो ये भी कोई खराब ऑप्शन नहीं रहेंगे। राहुल चोपड़ा खेल नहीं रहे हैं, खेलते हैं तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में चलें तो यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे मैंने यहाँ पे क्यू हुसैन को लिया है, इनके अलावा उस्मान खान ये मस्ट पिक रहेंगे, लोग इनको ड्रॉप कर रहे हैं, फिफ्टी परसेंट लोगों ने इनको लिया है, आधे लोगों ने ड्रॉप भी किया है, तो आप लोग इनको दोस्तों जरूर लेके चलना, क्योंकि ओपनिंग करते हैं, काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है, इनको लेके चलना ही है। वल वल थापा यहाँ पे बैटिंग करने नीचे आ रहे हैं, प्लेयर ये भी अच्छे हैं पर बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है, इस वजह से इनको स्मॉल लीग में ट्राई करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। हालांकि फर्स्ट बैटिंग में आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो, थ्री डाउन पर आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। कौशिक की दोस्तों बात करें, ये आपको टू डाउन पर बल्लेबाजी करते हुए दिख रहा है, रिसेंट में काफ़ी अच्छा स्कोर भी किया, तो फर्स्ट बैटिंग में आप लोग इनको भी लेके चल सकते हो। मैं फिलहाल के लिए इनको भी नहीं ले पाया हूँ। हालांकि दोस्तों ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा जाते हैं, तो इस वजह से ये फर्स्ट बैटिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। फर्स्ट बैटिंग अगर इनकी टीम करती है तो हो सकता है मैं भी इनको लेके जाऊँ, फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है। टंडन को आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर लेना, ओपनिंग पर आ रहे हैं, ओवरऑल एक एवरेज खिलाड़ी है पर ओपनिंग पर आ रहे हैं, इस वजह से हो सकता है स्कोर कर जाए, तो जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। बरुआ काफ़ी नीचे आते हैं, उतने अच्छे रहेंगे नहीं। इनके अलावा दोस्तों आमजद खान गुल खेल जाते हैं, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, अभी तक मौका मिला नहीं है। के धीमन काफ़ी नीचे आते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा लेते हैं, जीएल में ट्राई कर सकते हो। तीन मैच खेले हैं जिसमें बैटिंग बॉलिंग कुछ मिली नहीं है, तो स्मॉल लीग में तो नहीं लेना, जीएल की एक टीम में ट्राई कर लेना। अब्दुल उल ए उल मुल्क, इनकी दोस्तों बात करें, इनको जीएल की टीम में ही ट्राई करना, क्योंकि बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है और टी टेन में कुछ खास किया भी नहीं है, सिर्फ तेरह का एवरेज है, तो इनको लेने का कोई फ़ायदा है नहीं। कुनैन अब्बास खेलते हैं, अच्छे प्लेयर हैं, बाकी यहाँ पे कोई खास ऑप्शन नहीं है, तो मैंने यहाँ पे इन दोनों को लिया है।
ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे मैंने यहाँ पे अजमल को लिया है, बर्क बरकन सो को लिया है, इनके अलावा पोषण को लिया है, मालिक को लिया है, मलिक को लिया है। तो ये चार ऑलराउंडर्स मैंने यहाँ पे लिया है। कियानी दोस्तों खेलते हैं, ये अच्छे प्लेयर हैं, इनको हम लोग लेके चल सकते हैं अगर खेलते हैं तो, क्योंकि डेथ में भी बॉलिंग कराते हैं और अच्छे प्लेयर हैं। बाकी नीचे यहाँ पे कोई खेला नहीं है अभी तक, किसी को मौका यहाँ पे मिला नहीं है। भावे जरूर खेल रहे हैं, लास्ट के दो मैचेस से दो दो ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं और ठीक ठाक बॉलिंग भी कराई है। तो फर्स्ट बॉलिंग में आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो, वैसे ओवरऑल उतने अच्छे खिलाड़ी नहीं है। बाकी यहाँ पे हेगड़े दोस्तों अगर खेल जाते हैं तो इन्होंने रिसेंट में जो डी ट्वेंटी खेला था उसमें इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था, क्योंकि बैटिंग करने के लिए भी इनको प्रमोट किया जा रहा था और बॉलिंग भी काफ़ी अच्छे अच्छी करा रहे थे, अच्छे खासे विकेट भी निकाले थे। तो अगर ये खेल जाते ये ठीक ठाक पिक है। बाकी इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्ट्स आपको टेलीग्राम पर शेयर कर ही दिया जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे इन चारों को ही लिया है। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे मैंने यहाँ पे आर अनिल वासवानी को लिया है, जो कि थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी देते हैं, दो दो ओवर की बॉलिंग भी करा रहे हैं, इस वजह से मैंने इनको पिक किया है। अंकुर संगवान मस्ट पिक रहेंगे, विकेट टेकर स्पिनर हैं, इनको लेके चलना है। फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं, स्पिनर हैं, फिर भी इनको डेथ में बॉलिंग मिलती है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा ताहिर भी दोस्तों डेथ में आ जाते हैं, फर्स्ट बॉलिंग में इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो। हालांकि इनके ओवर कट जाते हैं पर, पर फिर भी आप लोग इनको फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई कर सकते हो। एस अहमद पिया को लोग ड्रॉप कर रहे हैं, पर ये भी डेथ में बॉलिंग कराते हैं अपने टीम से। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तब ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। हालांकि दोनों इनिंग में लेके चलना, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं। विष्णु के भी यहाँ पे ओवर कट जाते हैं, इस वजह से मैं फिलहाल नहीं ले रहा हूँ। हालांकि दोस्तों लास्ट मैच में इन्होंने पूरे दो ओवर की बॉलिंग भी कराई थी, एक विकेट भी निकाला था। तो आप लोग इनको जीएल की टीम में रोटेट कर सकते हो, क्योंकि उससे पहले जो मैचेस खेले उसमें इनको बॉलिंग भी नहीं मिली और उससे पहले जो मतलब लास्ट मैच हुआ उससे पहले इन्होंने एक ओवर कराया और उससे पहले बॉलिंग भी नहीं मिली, तो इस वजह से इनको स्मॉल लीग में लेना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, क्योंकि ओवर कट सकते हैं। बाकी इनको जीएल की टीम में आप लोग ट्राई कर सकते हो। कासिम खान खेलते हैं, ठीक ठाक प्लेयर है, बाकी अभी मौका मिलेगा नहीं, सूरी उतने अच्छे हैं नहीं। बाकी यहाँ पे गुज्जर, ये प्लेयर भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है, अगर खेल जाते हो तो इस पर भी आप लोग ध्यान दे सकते हो, अच्छे खिलाड़ी हैं। बाकी यहाँ पे और कोई खास ऑप्शन नहीं है। अली गोहेरी, इनको मौका मिला नहीं है, प्लेयर ये भी अच्छे है, तो जो भी खेलेगा टॉस के बाद मैं उसका स्टार्स आपको टेलीग्राम पर शेयर कर ही दूंगा। फिलहाल के लिए दोस्तों मैंने इन चारों को ही यहाँ से पिक किया है। तो फिलहाल जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी अजमल को दी है, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे पोषण को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन सीवीसी के रहेंगे वो यहाँ पे उस्मान खान रहेंगे, और अगर आप लोग थोड़ा सा अलग जाना चाहो तो फर्स्ट बॉलिंग में एस अहमद पिया को भी यहाँ पे वीसी करके चल सकते हो। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन है, आप लोग जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप मेरा telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।